कारकम में उपस्तित बिहार के राजपाल श्री राजेंद्र अरलेकर जी यहां के कर्मठ मुख्यमंत्री स्रीमान नितिश्खुमार जी हमारे विदेश मंत्री श्रीयाज जैसंकर जी विदेश राजमंत्री श्री पभित्र जी विभिन देशों के एक्सलेंसीज, अमबेसेडर्स नालंदा उनिवर्सिटी के बिशी प्रफसर स्टुडेंट्स ओपस्तित साथियो मुझे तीसरे कारकाल की शपत ग्रहन करने के बाद पहले दस दिनों में ही नालंदा आने का आउसर मिला है यह मेरा सोभगे तो है ही मैं इसे भारत की विकास यात्रा के एक सुप संकेत के रूप में देखता हूँ नालंदा यह केवन नाम नहीं है नालंदा एक पहचान है एक सम्मान है नालंदा एक मुल्य है नालंदा एक मर्त्र है गाथा है नालंदा है उद्गोश इस सत्यका की आग की लप्तों में पुस्तके भले जल जाएं लेकिन आग की लप्ते ज्यान को नहीं मिटा सकते नालंदा के दोंस ने भारत को अंदकार से भर दिया था अब इसकी पुनर्थापना भारत के स्वर्णिम यूग की शुरुआत करने जा रहा है साथियों अपने प्राचिन अवसेसों के समीप नालंदा का नवजागरा ये नया केमपस दिश्व को भारत के सामर्थ का परिचय देगा नालंदा पताएगा जो राष्ट मजबूत मानविये मुल्यों पर खड़े होते हैं वो राष्ट इतिहास को पुनर जिवित करके बहतर भविश्की नीव रखना जानते हैं और साथ्यों नालंदा केवल भारत के ही अतीत का पुनर जागरन नहीं है इसमें विश्व के एशिया के कितने ही देशों की विरासत जुड़ी हुई है एक उनिवर्सिटी केंपस के इनोग्रेशन में इतने देशों का उपस्तित होना ये अपने आप में अभूद पूर्वा है नालंदा उनिवर्सिटी के पुनर निर्मान में हमारे साथी देशों की भागिदारी भी रही है मैं इस अवसर पर भारत के सभी मित्र देशों का आप सभी का अभिनंदन करता हूँ मैं बिहार के लोगों को भी बढ़ाई देता हूँ बिहार अपने गवरव को वापस लाने के लिए जिस तरह विकास की रह पर आगे बढ़ रहा है नालंदा का ये केंपस उसी की एक प्रेरिना है साथियों हम सभी जानते हैं कि नालंदा कभी भारत की परंपरा और पहचान का जीवंत केंद्र हुआ करता था नालंदा का अर्थ है न अलम ददाती इती नालंदा अर्थात जहां सिक्षा का ज्यान के दान का अवीरल प्रवाह हो सिख्षा को लेकर एजुकेशन को लेकर यही भारत की सोच रही है सिख्षा सीमाओं से परे हैं नफा नुकसान के नजरिये से भी परे हैं सिख्षा ही हमें गड़ती हैं विचार देती हैं और उसे आकार देती हैं प्राचीन नालंदा में बच्चों का एड्मिशन उनकी पहचान उनकी नेस्नालिटी को देखकर नहीं होता था हर देश हर वर्क के युवाहें आते थे नालंदा विश्व विध्धाले के इस नए केंपस में हमें उसी प्राचीन ववस्ता को फिर से आदुने की रूप में मजबूती देनी है और मुझे ये देखकर खुशी है कि दुनिया के कई देशों से हाँ स्टूडन्स आने लगे है यहाँ नालंदा में 20 से जानदा देशों के स्टूडन्स पढ़ाई कर रहे है ये बसुधेव कुटुमकब की भावना का कितना सुन्दर प्रतीख है साथियों मुझे विश्वात है आने वाले समय में नालंदा उनिवर्सिटी फिर एक बार हमारे कल्चरल एक्षेंज का प्रमुक सेंटर बनेगी यहां भारत और साथिस्ट एशन देशों के आर्ट वर्क के डॉक्मेंटेशन का काफी काम हो रहा है यहां Common Archival Resources Center की सापना भी की गई है नालंदा उनिवर्सिटी आश्यान इंडिया उनिवर्सिटी नेटवर्क बनाने की दिसा में भी काम कर रही है इतने कम समय में ही कई लीडिंग ग्लोबल इंस्टिजूशन यहां एक साथ आए है एक ऐसे समय में जबी कीशवी सदी को एशिया की सदी कहां जा रहा है हमारे ये साजा प्रयास हमारी साजी प्रगती को नई उर्जा देंगे साथियों भारत में सिख्षा मानवता के लिए हमारे योगदान का एक माध्यम मानी जाती है हम सिखते हैं ताकि अप्वे ज्यान से मानवता का भला कर सके आप देखिए अभी दो दिन ही के बाद ही 21 जून को इंटरनेशनल योगा रहे हैं आज भारत में योग की सेंकडो विधाय मोजूद है हमारे रूश्यों ने कितना गहन सोद इसके लिए किया होगा लेकिन किसी ने योग पर एक आधिकार नहीं बनाया आज पुरा विश्व योग को अपना रहा है योग दिवस एक वैश्विक उत्सव मन गया है हमने अपने आयुर्वेद को भी पूरे विश्व के साथ साहजा किया है आज आयुर्वेद को स्वस्त जीवन के एक स्त्रोत के रूप में देखा जा रहा है सस्टेनेबल लाइपस्टाइल और सस्टेनेबल डेवलप्मेंट का एक और उदारन हमारे सामने है भारत ने सदियों तक सस्टेनेबिलिटी को एक मोडे के रुप में जी कर दिखाया है हम प्रगती और परियावरण को एक साथ लेकर चले हैं अपने उनी अनुभवों के आधार पर भारत ने विश्व को मिशन लाइफ जैसा मानविय विजन दिया है आज International Solar Alliance जैसे मंच सुरक्षित भविश की उम्मिद बन रहे हैं नालंदा उनिवर्सिटी का एक केंपस भी इसी भावना को आगे बढ़ाता है ये देश का पहला ऐसा केंपस है जो नेट जिरो एनरजी नेट जिरो एमिसंस नेट जिरो वोटर और नेट जिरो वेस्ट मोडल पर काम करेगा अप्प दीपो भव के मंत्र पर चलते हुए केंपस पूरी मानवता को नया रास्ता दिखाएगा साथियो जब सिख्षा का विकास होता है तो अर्थ ववस्ता और संस्कृती की जड़े भी मजबूत होती है हम डेवलप कंट्रीज को देखें तो ये पाएंगे वो एकोनामिक और कल्चरल लीडर तब बने जब वो एजुकेशनल लीडर्स हुए आज दुनिया भर के स्रुडेंस और ब्राइट मैंड्स उन देशों में जाकर वहाँ पढ़ना चाहते है कभी ऐसी हिस्तिती हमारे यहां नालंदा और विक्रम शिला जैसे स्थानों में हुआ करती थी इसलिए यह केवल संयोग नहीं है कि जब भारत सिख्षा में आगे था तब उसका आर्थिक सामर्थ अभी नहीं उचाई पड़ था यह किसी भी राज के विकास के लिए एक बेसिक रोड मैप है इसलिए 2047 तक विश्षिद होने के लक्ष पर काम कर रहा भारत इसके लिए अपने एजुकेशन सेक्टर को उसका कायकल्प कर रहा है मेरा मिशन है कि भारत दुनिया के लिए सिख्षा और ध्यान का केंद्र बने मेरा मिशन है भारत की पहतान फिर से दुनिया के सबसे प्रमिनेट नौलेज सेंटर के रुप में उबरे और इसके लिए भारत आज बहुत कम उम्र से ही अपने स्टूडेंट्स को इनोवेशन की स्पिरीट से जोड रहा है आज एक तरफ एक करोर से जादा बच्चों को अटल टिंकरिंग लैप में लेटेस टेखनोलोजी के एक्स्पोजर का लाप मिल रहा है वही दूसरी और चंद्रयान और गगणयान जैसे मिशन स्टूडन्स में साइंस के प्रति रूची बढ़ा रहे हैं इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए भारत ने एक दसक पहले स्टार्ट अप इंडिया मिशन की शुरुवात की थी तब बेश में कुछ सो ही स्टार्ट अप थे लेकिन आज भारत में एक लाग तीस हजार से ज्यादा स्टार्ट अप है पहले की तुलना में आज भारत से रिकॉर्ड पैटन्ट फाइल हो रहे हैं रिसर्च पेपर पब्लिश हो रहे हैं हमारा जोर अपने यंग इनोवेटर्स को रिसर्च और इनोवेशन के लिए जादा से जादा मोके देने का है इसके लिए सरकार ने एक लाग करोड रुपिय का रिसर्च फंड बनाने की गोश्णा भी की है साथ क्यों हमारा प्रयास है भारत में दुनिया का सबसे comprehensive और complete skilling system हो भारत में दुनिया का सबसे advanced research oriented higher education system हो इन सारे प्रयासों के नतीजे भी दिखाई दे रहे है पिछले कुछ सालों में भारती उनिवर्सिटिक ने global ranking में पहले से काफी बहतर perform करना शुरू किया है दज साल पहले QS ranking में भारत के सिर्फ नव सिक्षा सम्थान थे आज इसकी संक्या बढ़कर 46 पहुँच रही है कुछ दिन पहले ही Times Higher Education Impact Ranking आई है कुछ साल पहले तक इस ranking में भारत के सिर्फ थर्टीन इंस्टिटूशन से तेरा अब इस Global Impact Ranking में भारत के करीब 100 सिच्षा संस्तान सामिल होया है पिछले दस वर्षों में आउस्टन भारत में हर सप्ता एक उनिवर्सिटी बनी है भारत में हर दिन एक नई ITI की स्थापना हुई है हर तीसरे दिन एक अटल टिंकरिंग लैब खोली गई है भारत में हर दिन दो नए कॉलेज बने हैं आज देश में 23 IIT हैं दस साल पहले 13 I.M. से आज ये संख्या 21 है दस साल पहले की तुलना में आज करीब तीन गुना एनके 22 I.M. से दस साल में मेडिकल कॉलेजों की संख्या भी करीब करीब दो गुनी हो गई है आज भारत के एजुकेशन सेक्टर में बड़े रिफार्प्स हो रहे है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ने भारत के युवाओं के सपनों को नया विस्तार दिया है भारत की उनिवर्सिटीज ने फोरेन उनिवर्सिटीज के साथ भी कॉलोबरेट करना शुरू कर दिया है इसके अलावा दिकन और वलूंगों जैसी इंटरनेशनल उनिवर्सिटीज भी भारत में अपने कैंपस खोल रही है इन सारे प्रयासों से भारतिये चात्रों को हायर एजुकेशन के लिए भारत में ही सर्वस्रेश्ट सिक्षा संसान उपलब्द हो रहे हैं इससे हमारे मद्यमबर की भी बचत भी हो रही है साथियों आज विदेशों में हमारे प्रीमियन इंस्टिटूर्स के कैंपस खुल रहे हैं इसी साल अबुधावी में आईटी देली का कैंपस खुला है तंजानिया में भी आईटी मद्राज का कैंपस सुरू हो चुका है और ग्लोबल होते भारतिय सिक्सा समसानों की तो ये शुरूवात है अभी तो नालंदा उनिवर्सिटी जैसे समसानों को भी दुनिया के कौने कौने में जाना है साथियों आज पूरी दुनिया की द्रष्टी भारत पर है भारत के युवाओं पर है दुनिया बुद्ध के इस देश के साथ मदरब डेमोक्रिसी के साथ कंदे से कंधा मिला कर चलना चाहती है आप देखिए जब भारत कहता है वन अर्थ वन फैमिली एंड वन फ्यूचर तो विश्व उसके साथ खड़ा होता है जब भारत कहता है वन सम वन वर्ल वन ग्रेड तो विश्व उसके भविश्य की दिशा मानता है जब भारत कहता है वन अर्थ वन हेल्थ तो विश्व उसे सम्मान देता है स्विकार करता है नालन्दा की ये धर्ती, विश्व बंदुत्व की इस भावना को नया آयाम दे सकती है इसलिए नालन्दा के विद्यारतियों का दायत्व और जादा बड़ा है आप भारत और पुरे विश्व का भविश्व है अमरित काल के पतीस साल भारत के युवाओं के लिए बहुत एहम है ये पतीस वर्स नालंदा विश्व विद्याले के हर चात्र के लिए भी उतने ही महत्मपोड है यहां से निकल कर आप जिस भी शेतर में जाएं आप पर अपनी उनिवर्सिटी के मानविय मुल्यों की मुहर दिखनी चाहिए आपका जो लोगो है उसका सम्देश हमेशा याद रखिएगा आप लोग इसे नालंदा वे कहते हैं न व्यक्ति का व्यक्ति के साथ सामन जश्च व्यक्ति का प्रकृति के साथ सामन जश्च आपके लोगों का आधार है आप अपने सिख्षिकों से सिख्षिए लेकिन इसके साथ ही एक दूसरे से सिख्षिने की भी कोशिश कर जिए Be Curious, Be Courageous and Above All Be Kind अपनी नौलेज को समाज में एक सकारात्मक बदलाव के लिए प्रयोग करिए अपनी नौलेज से बहतर भविश का निर्मान करिए नालंदा का गवरव, हमारे भारत का गवरव, आपकी सफलता से तै होगा मुझे विश्वास है, आपके ज्यान से पूरी मानवता को दिशा मिलेगी मुझे विश्वास है, हमारे युवां आने वाले समय में पूरे विश्व को नेत्रत्व देंगे मुझे विश्वास है, नालंदा ग्लोबल कौज का एक महत्वपुन सेंटर बनेगा इसी कामना के साथ आप सभी का मैं रदे से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ और नितिजी दे सरकार की तरब से पूरी मदद का जो आवान किया है उसका मैं स्वागत करता हूँ भारत सरकार भी इस विचार यांत्ता को जितनी उर्जा दे सकता है उसमें कभी भी पीशे नहीं रहेगा इसी एक भावना के साथ आप सबको बहुत बहुत शुप कामनाएं धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद मानेने प्रधान मंत्रे ची हमारे देश युवाव और सिक्षाएं